ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵੀ ਟੇਬਲ ਤੇ ਹਜੇ ਪਈਆਂ ਚੀਕਣ ਡਈਆਂ ਕਿ ਬਾਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸੰਭਾਲ। तो उसके बाद चिकन के टोटे टोटे करूँगी। ਨੈਕਸਟ ਜੋ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਨਾ ਉਹ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਕੰਬ ਜਾਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਵੀ ਕੰਬ ਗਈ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੈਂਸੀਟਿਵ। ਛੇਤੀ ਅੱਗੇ ਟੋਏ ਤੇ ਸਜਾ ਕੇ ਅੰਨੇ ਹੋਏ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਪਤਾ ਜਾਏਗਾ ਇੰਨਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਬਣਾਉਂਗੀ। ਤੇ ਸੁਸਰੀਆਂ ਐ ਤੁਰੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਹੁੰਦੀ। हमसे इतने काम कहाँ होते हैं, हम नाजुक परियां हैं। हाय नहीं भैने, चाट में खरबूजा कौन डालता है? हम डालते हैं मेरी बहनें। आप चाहते हैं कि इनके आने टड्डे रहें तो आप वैसे ही डाल दें। और ये स्पीड पकड़ने का आगे जाके क्या नुकसान होगा वो भी आपको बताती हूँ। वो बार बार ना बटन छेड़ा था कि मैं ग्राइंड करूँगा, मैं कहा ਤੇਰਾ ਜੰਮ ਮੁੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕਰੇਗਾ। ਬਸ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਆ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਭਾਂਡੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁਣ ਧੁਲਣੇ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं एक और इंटरेस्टिंग सा व्लॉग। और ये इफ़्तार व्लॉग है, हमने भाइयों की इफ्तारी करवाई थी तो वो व्लॉग आपके साथ शेयर करूँगी हमने क्या क्या बनाया। तो सबसे पहले जो है मैं मक्खन बनाने लगी हूँ। ये नहीं कि मक्खन ही उन्होंने ਅੱਗੇ बना के रखता, ये तो एक दिन पहले का व्लॉग है जिस दिन iftar dawat की थी। दो दिन पहले ना मलाई को जाग लगा के रखा था तो बस बनाने की ज़हमत नहीं थी हो रही। तो मलाई भी कहती बाजी मैनू बना ला नहीं तो मैं बुस जाऊँगी। वैसे तो मलाई वाली देगची ना फ्रिज में ही पड़ी हुई थी, लेकिन एक घंटा पहले ना मैंने इसे बाहर निकाल के रख दिया। मक्खन बनाने से घंटा पहले बाहर निकाल के रख देना तो बड़ा अच्छा टेम्परेचर हो जाता है और फ़ौरन से ही पुड़क कर मक्खन जो है वो ऊपर आ जाता है, अदरवाइज़ ना टाइम लग जाता है ब्लेंडर में भी। मक्खन के पेड़े बना के ना मैंने फ्रीज़र में रख दिया था, मैंने कहा थोड़े से हार्ड होंगे ना फिर इनको संभालूंगी। iftar dawat के लिए ना एक दिन पहले चीज़ें भी भाई से मंगवा ली थी, छोटे भाई से। कुछ ये बोनलेस मैंने मंगवाया था क्योंकि चिकन टेम्पोरा बनाना था, क्योंकि मेन्यू में हमने ना ज़्यादा फ्राइड चीज़ें नहीं थी बनानी। मैंने सोचा कि चिकन की एक आइटम बना लेती हूँ, इसके अलावा पुलाव होगा और इसके अलावा क्रीमी चिकन कढ़ाई बना लेंगे। ये कढ़ाई वाला चिकन है, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, इसको भी फ्रीज़र में रख दूँगी क्योंकि कुछ काम होते हैं इंसान को एक दिन पहले ही कर लेने चाहिए, नहीं तो फिर एक ही दिन में इतने ज़्यादा काम करने वो भी रोज़े की हालत में तो थोड़ा मुश्किल लगता है। अभी मैं तीन तीन पेड़ों के ना पैकेट्स बना के रख लूँगी। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਪਲੇਟ ਨਾ ਐ ਚਿਮੜੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਅੱਗੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਡੋਂਟ ਡਿਸਟਰਬ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣਾ ਵਾ, ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਬਥੇਰੇ ਕੰਮ ਆ। एक्चुअली मैंने सोचा है कि चिकन टेम्पोरा के ना मैरिनेशन अभी करके रख दूँगी ताकि चिकन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए और कल अफ्तारी टाइम जब बनाऊँगी तो ਸਾਰੇ ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਵਾਹ ਪਿਆਰੀ ਅਸਮਾ ਕਿੰਨਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਚਿਕਨ ਟੈਂਪੋਰਾ ਬਣਾਇਆ ਵਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਪਤਾ ਜਾਏਗਾ ਇੰਨਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਬਣਾਉਂਗੀ। मक्खन के तो मैंने पैकेट्स बना लिए हैं और चिकन भी फ़िलहाल संभाल लूँगी क्योंकि सब्जियां भी टेबल ਤੇ ਹਜੇ ਪਈਆਂ ਚੀਕਣ ਡਈਆਂ ਕਿ ਬਾਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸੰਭਾਲ, और इसके अलावा बर्तन भी वॉश करने वाले हैं तो उसके बाद चिकन के टोटे टोटे करूँगी। वैसे इस रमज़ान हमने इतनी फ्राइड चीज़ें नहीं बनाई और बाबा को भी बीपी हाई का मसला है तो वो भी फ्राइड चीज़ें नहीं खा सकते, ऑयली चीज़ें you know. ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਬਣੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰ ਹੀ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕੰਮ ਹੀ ਮੁਕਾਓ, बनानी ही नहीं है। तो लेकिन आज गैदरिंग थी ना तो हमने सोचा कि एक फ्राइड आइटम रख लेते हैं।
अभी मैं चिकन की ना कटिंग करने लगी हूँ चिकन टेम्पोरा बनाने के लिए। मैरिनेशन भी अभी ही कर दूँगी, कल तक सही सॉफ्ट चिकन हो जाएगा। वैसे तो चिकन टेम्पोरा की कटिंग ना ਲੰਬੀ ਲੰਬੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਫਰਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਆ ਲੰਬੇ ਕੱਟੀ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਵੀ ਲੰਬੇ ਕੱਟੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਛੋਟੇ ਵੀ ਕਟੀਜ ਗਏ। ਤੇ ਚਿਕਨ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਬਾਜੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਛੁਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਏਡਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਤੇ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਨਾ ਕੱਢੇ। अच्छा, इस तरह की ना चिकन टेम्पोरा की कटिंग होती है लंबाई में, लेकिन मुझसे ना कुछ ਵਿੰਗੇ ਚਿੱਬੇ भी काटे गए। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਘਰ ਹੀ ਖਾਣੇ, ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਹੀ ਖਾਣੇ ਆ, ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਵਾਈ ਆ ਤੇ ਆਪਦੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਤੇ ਭਾਬੀਆਂ ਹੀ ਹੋਣੀਆਂ ਵਾ, ਤੇ ਇਟਸ ਓਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਕਿ ਆਹ ਪੀਸ ਛੋਟਾ ਤੇ ਆਹ ਵੱਡਾ। चिकन को मैंने एक बड़े बाउल में निकाल लिया है, इसी में मैरिनेट करूँगी। एक चौथाई कप के बराबर मैं यहाँ पे सिरका लूँगी, क्योंकि चिकन ज़्यादा ਵਾ ਨਾ, ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈਣੇ ਆ। ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਭਰ ਕੇ ਚਮਚ ਲਸਣ ਦਾ ਪੇਸਟ ਲੈਣਾ ਵਾ, ਅਦਰਕ ਨਹੀਂ, ਜਸਟ ਲਸਣ ਦਾ ਪੇਸਟ, ਔਰ ਇੱਕ ਭਰ ਕੇ ਚਮਚ ਨਮਕ ਪਾਇਆ ਵਾ, ਹਾਫ ਟੀ ਸਪੂਨ ਦਾਦਰ ਮਿਰਚ ਪਾਈ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਚੌਥਾਈ ਚਮਚ ਇਹ 'ਚ ਕਾਲੀ ਮਿਰਚ ਪਾਊਡਰ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੇਨ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਚਮਚ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਚਿਕਨ ਪਾਊਡਰ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚਿਕਨ ਪਾਊਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਿਕਨ ਕਿਊਬ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਅਦਦ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਕਲਰ ਆ ਜਾਏ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪਿੰਚ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਮੈਂ ਫੂਡ ਕਲਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰਾਂਗੀ, ਔਰੇਂਜ ਫੂਡ ਕਲਰ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਕਿਪ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਰੋਜ਼ਿਆਂ 'ਚ ਨਾ ਵੈਸੇ ਖਾਣੇ ਨਾ ਲਾਈਟ ਹੀ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਤੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਖਾਣੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾਰਮਲ ਹੀ ਡਰਾਈ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟਸ ਪਾਏ ਆ, ਮਤਲਬ ਮਿਰਚਾਂ ਮੁਰਚਾਂ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਨਾਰਮਲ ਹੀ ਰੱਖਿਆ। तो हाफ चम्मच के बराबर ना मैंने सोया सॉस भी ऐड किया है। ਚਮਚੀ ਨਾਲ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਰਾ ਮਸਾਲੇ ਨਾਲ ਰਲ ਜਾਣ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵੀ ਬੜੇ ਸੈਂਸੀਟਿਵ ਆ, ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੈਂਸੀਟਿਵ। ਹੱਥ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜ਼ਰਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਚਿਕਨ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਝੂਟੇ ਝਾਟੇ ਵੀ ਦੇ ਲਾਂ। तो ये मैरिनेट हो गया है। अब हम इसे कवर करके ना फ्रिज में रख देंगे। फ्रीज़र च नहीं रखना, फ्रिज च रखना, क्योंकि कल हमने बनाना है और ये लेट नाइट मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ। अब नेक्स्ट डे हो चुका है और आज इफ्तार पार्टी है, तो ये दोपहर का टाइम है, इफ्तार से तीन चार घंटे पहले का टाइम है। अब चिकन टेम्पोरा की कोटिंग के लिए बैटर रेडी करेंगे। एक कप के बराबर मैंने मैदा लिया है और हाफ कप हमने कॉर्नफ्लोर लेना है। कॉर्नफ्लोर ਘੱਟ ਸੀ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਐਡ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਧਾ ਕੱਪ ਆਪਾਂ ਕੌਰਨਫਲੋਰ ਲੈਣਾ। ਜਿੰਨਾ ਮੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦਾ ਹਾਫ ਕੌਰਨਫਲੋਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। तो अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक ऐड किया है, अकॉर्डिंग टू टेस्ट काली मिर्च ऐड की है, एक चौथाई चम्मच ही ऐड की है और दादर मिर्च भी एक चौथाई चम्मच ऐड की है। ਤੇ 1 ਟੀਸਪੂਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਬੇਕਿੰਗ ਪਾਊਡਰ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ, ਚਿਕਨ ਟੈਂਪੋਰੇ ਦੀ ਰੈਸਪੀ ਨਾ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਦੇ ਫੂਡ ਦੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਅਸਮਾ ਰਾਣੀ ਵਲੌਗਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਨਵੀਂ ਆਡੀਅੰਸ ਆ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਫੂਡ ਦੇ ਚੈਨਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਨਾਮ ਲਿਖਤਾ ਵਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਸਾਨ, ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਤੇ ਈਦ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੈਸਪੀਆਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਚੈਨਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਿਓ। ਮੇਰੀਆਂ ਕੁਝ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਹੇਲੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਵਲੋਗਿੰਗ ਵੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀਆਂ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਰੈਸਪੀਆਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੀਆਂ। ਅੱਛਾ, ਬੈਟਰ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ, ਚਿਲਡ ਵਾਟਰ ਲੈਣਾ ਵਾ, ਠੰਡਾ ਯੱਖ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਆਹ ਬੈਟਰ ਰੈਡੀ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਫਿਰ ਹੀ ਟੰਪੋਰੇ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਬਣਨਗੇ। ਤੇ ਇੱਕ ਅਦਦ ਆਂਡਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਨਾ। ਆਂਡਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਉਣਾ ਭੁੱਲ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਹਜੇ ਕਿਹੜਾ ਕੁਛ ਵਿਗੜਿਆ ਵਾ।
अंडा ऐड करने के बाद अब अच्छी तरह इसको घोल घोल कर मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमें एक स्मूथ सा बैटर चाहिए। ਜਿੱਦਾਂ ਕੇਕ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬੈਟਰ ਹੁੰਦਾ ਸਮੂਥ ਜਾਂ ਉੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਬੈਟਰ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਹਜੇ ਆ ਬੈਟਰ ਨੇ ਨਾ ਆਨੇ ਟੱਡੇ ਹੋਏ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ हैंड बीटर का फिर यूज़ करना ਪਿਆ। हैंड बीटर से ना ये लम्स और ये जो गुठलियाँ वगैरह होंगी ना अच्छे से रिमूव हो जाएंगी। तो थोड़ा सा मैंने ना एक पिंच के बराबर फूड कलर भी ऐड किया है, अगर आप डालना चाहें डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी मैंने मज़ीद ऐड किया है और बैटर हमारा देखें बिल्कुल रेडी हो चुका है। चिकन टेम्पोरा को कोट करने के लिए हमें ड्राई मैदा भी थोड़ा सा चाहिए होगा। तो एक कप मैदे को मैंने अच्छे से छान लिया है ताकि ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੁੰਡੀਆਂ ਤੇ ਸੁਸਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਕਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਨਿਕਲ ਜਾਣ। ਤੇ ਇੱਕ ਚੌਥਾਈ ਚਮਚ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਮਕ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਚੌਥਾਈ ਚਮਚ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਕਾਲੀ ਮਿਰਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕੀਤੀ। ਬਸ ਦੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਚਿਕਨ ਟੈਂਪੋਰੇ ਲਈ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰੈਡੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ। ਹੁਣ ਆਨੇ ਆ ਪੁਲਾਓ ਦੀ ਤਰਫ। ਚਾਵਲਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਰਾ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲਾਂ, ਤੇ ਸੁਸਰੀਆਂ ਐ ਤੁਰੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਬੇ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀਆਂ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਆ ਉਹ ਰੈੱਡ ਬਟਨ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ, ਨਾਲ ਹੀ ਘੰਟੀ ਹੋਏਗੀ, ਘੰਟੀ ਵੀ ਵਜਾ ਲਿਓ। तो भाभी यहाँ पे प्याज काट रही हैं और ये कढ़ाई का चिकन है और ये कम वाला पुलाव के लिए चिकन है। सादा चावल ही बनाने थे हमने, बस थोड़ा सा चिकन ही ऐड करना है चावलों में। और लहसुन अदरक का पेस्ट बनाने वाला था, ये भी हमने ना रात को ही छील लिया था ताकि ਅੱਜ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਪਏ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਨਿੱਕਾ ਨਿੱਕਾ ਕੰਮ ਨਾ ਨਿਰਾ ਹੀ ਨਿਕਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਹਜੇ ਤਾਂ ਇਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਮਾਸੂਮ ਅੰਗੂਠੇ ਤੇ ਛੁਰੀ ਵੀ ਲੱਗਣੀ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਵਿਖਾਣੀ ਆ। तो लहसुन अदरक का मैं पेस्ट बनाने लगी हूँ, लेकिन थोड़ा सा मैंने ना पानी ऐड कर लिया था, अदरवाइज़ ना ये ब्लेंड नहीं होता। कुछ लोग ना ब्लेंड करते हुए पानी की जगह ना ऑयल शामिल करते हैं, दो तीन चम्मच, ब्लेंड भी हो जाता है और कहते हैं कि लहसुन का कलर भी ख़राब नहीं होता। फ्रिज में रखने से पंद्रह दिन चल जाता है और कलर भी ख़राब नहीं होता। लेकिन टाइम कम था तो दिमाग भी ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ऑयल ही शामिल करना, ਛੇਤੀ ਅੱਗੇ ਟੋਏ ਤੇ ਸਜਾ ਕੇ ਅੰਨੇ ਹੋਏ। छोटी भाभी ने चिकन कढ़ाई बनाना ना स्टार्ट कर दिया, प्याज को ब्राउन होने के लिए रख दिया है। तो टमाटर काटे हैं, टमाटर को हम ग्राइंड करेंगे, बीच में सब्ज़ मिर्चें डाली हैं चार अदद और थोड़े से काजू डाले हैं। और चिकन स्मोकी कढ़ाई जो है ना, काजू डाले ना बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है। ਤੇ ਆਹ ਕੜਾਈ ਨਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਟਰਾਈ ਕਰਿਓ। ਘੁੱਟ ਕੇ ਪਾਣੀ ਪਾਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਬਲੈਂਡ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੇ ਹਜੇ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਜ਼ ਬਰਾਊਨ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਢੀਠ ਜੇ ਹਜੇ ਹੋਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਡਏ। ਤੇ टमाटर वाले मिक्सचर बेचारे ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਨੂੰ ਹੀ ग्राइंड कर लिया, लेकिन प्याज जब ब्राउन हो जाएंगे ना, प्याज को भी उसी के अंदर डाल के दोबारा ग्राइंड करूँगी। तो अभी मैं सैलड बनाने लगी हूँ, अब सारे काम आपको ना साथ साथ ही दिखाऊंगी। सैलड जो है वो मैं दो तरह का काटूंगी, एक रोटी के लिए, रोटी के लिए थोड़ा मोटा मोटा काट लूँगी और जो चावल हैं उनके लिए बारीक बारीक काटूंगी। सैलड के ऊपर एक पिंच नमक और एक पिंच काली मिर्च ही डालूंगी और नींबू काट के ना वैसे ही ਵਿਚਾਲੇ ਬਿਠਾਤਾ ਵਾ कि जिन्हें निचोड़ना होएगा निचोड़ लेगा। तो ये मैंने ना चावलों के लिए कट किया है, ये ज़रा बारीक कट किया है, लेकिन इसके ऊपर ना लेमन स्क्वीज़ कर दूँगी, पहले बेचारा बहुत पीसिया गया हुआ। तो अब इसको ना रैप करके ना मैं रख दूँगी फ्रिज में। ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਆਲਮੋਸਟ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸੀਗੇ, ਬਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ, ਪੁਲਾਓ ਦਾ ਕੰਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਫਰੂਟ ਚਾਟ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸੀ। ਔਰ ਸਵੀਟ ਡਿਸ਼ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਾਈ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਵਾ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਤੇ ਕੰਮ ਨਿਬੜ ਜਾਏਗਾ। अब हम इतना थक जाएंगे, टूट जाएंगे। ਅਸੀਂ ਦੋ औरਤਾਂ बेचारियां मासूम जान, मैं और छोटी भाभी, तो हमसे इतने काम कहाँ होते हैं, हम नाजुक परियां हैं।
ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਛੱਡੋ, ਅਸਲੀ ਪਰੀਆਂ ਅਗਰ ਸੁਣ ਲੈਣਗੀਆਂ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਰੋਣ ਹੀ ਲੱਗ ਪੈਣਗੀਆਂ। तो मैंने ना इनको रैप कर दिया है, अब इसको फ्रिज में रख दूँगी। अब बारी आई है पुलाव की, बल्कि ਆਹ ਚਿਕਨ ਕੜਾਈ ਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਹਜੇ ਸੱਚ ਗ੍ਰਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਟਮਾਟਰ ਦਾ ਪੇਸਟ ਵੀ ਨਾ ਕਦੋਂ ਦਾ ਵੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਪਿਆਜ਼ ਦਾ, ਤੇ ਪਿਆਜ਼ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਪੱਕਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾਹ ਲੈ ਲਾ ਤੇ ਟਮਾਟਰ ਪੱਕੇਗਾ ਫਿਰ ਹੀ ਗ੍ਰਾਈਂਡ ਕਰਾਂਗੇ। ਕੁਛ ਮੇਰੀ ਆਡੀਅੰਸ ਨਾ ਵਿਹਲੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਤੇ ਗੜੂਸੇ ਗੜਾਸੇ ਟੰਗ ਕੇ ਨਾ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਲੜਨ ਕਿ ਪਿਆਰੀ ਅਸਮਾ ਇਹ ਕੜਾਈ ਐਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਣਤੀ। ਇਹ ਕੜਾਈਆਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵਾ ਨਿਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ, ਚਿਕਨ ਕੜਾਈ, ਅਚਾਰੀ ਕੜਾਈ, ਅਫਗਾਨੀ ਕੜਾਈ, ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਕੜਾਈ, ਪਸ਼ਾਵਰੀ ਕੜਾਈ, ਲਾਹੌਰੀ ਕੜਾਈ तो कराची कढ़ाई, कोयटा ਦੀ ਕੜਾਈ, हर तरह ਦੀ हर सिटी ਦੀ ਕੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਆ। तो मैं कब कहती हूँ कि मेरे तरीके को ही फॉलो करो, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਾਈਂਡ ਹੀ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਤ प्याज टमाटर ਉਂਝ ਹੀ ਪਾਣਾ चाहते हो, ਉਂਝ ही आप चाहते हैं कि इनके आने टड्डे रहें तो आप वैसे ही डाल दें, लेकिन हमें ज़रा ना अच्छा लगता है कि ग्रेवी बड़ी स्मूथ सी इसकी बनती है अगर ग्राइंड करके डाला जाए। काजू भी ਨਾਲ ਮਿੱਧੇ ਮੁੱਧੇ ਜਾਂਦੇ अगर ग्राइंड कर लो। अब यहाँ पे दिल खोल कर मसाले डाल देने हैं। नमक डाला है, इसके अलावा ज़ीरा धनिया पाउडर डाला है एक एक चम्मच, दादर मिर्च डाली है एक फुल भर के चम्मच। तो अब जो हमने मसाला ग्राइंड किया था वो भी इसके अंदर शामिल कर देना है। अच्छा, कुछ लोग ना चिकन कढ़ाई में चिकन कढ़ाई मसाला जो होता है ना वो भी शामिल करते हैं, कुछ नेशनल का ऐड कर देते हैं, कुछ शान का ऐड कर देते हैं। ਅਸੀਂ ਤਾਂ किसी का भी नहीं ऐड करना, हम जो घर के इंग्रेडिएंट्स होते हैं ना बस वही शामिल करते हैं। तो आप लोग चाहें तो वो थोड़ा सा शामिल कर सकते हैं, अदरवाइज़ ना भी करें तो ये वाली कढ़ाई ना बहुत मज़े की बनती है। अच्छा, इसके अलावा लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाला है और सुर्ख मिर्च पाउडर भी ऐड किया है। तो हल्दी कहती बाजी तू मैनू भूल ही गई, तो हल्दी का वाकई याद नहीं था रहा, हल्दी भी इसके अंदर शामिल की है। और ये आप देख सकते हैं ये लेमन के आइस क्यूब हैं, ये भी ऐड किए हैं। तो ये ਤਿੰਨ ਤੋਂ ਚਾਰ ਅਦਦ ਲੈਮਨ ਦੇ ਆਈਸ ਕਿਊਬ डाले हैं, तकरीबन ਤਿੰਨ ਤੋਂ ਚਾਰ ਅਦਦ ਲੈਮਨ ਹੋਣਗੇ। तो थोड़ा सा पानी का छींटा लगा दिया है। अब इसको पकने के लिए रख देंगे ताकि चिकन ਚੰਗੀ तरह गल जाए। अच्छा, चिकन टेम्पोरा जो बनाना है ना उसके साथ भाभी ने ये डिप रेडी की है। इसके अंदर मायो डाली है, थोड़ी सी क्रीम डाली है, दादर मिर्च डाली है, लेमन डाला है, नमक डाला है और थोड़ा सा केचप डाला है। मेन चीज़ें ये डाली हैं, ਇਹ ਤੋਂ ਅਲਾਵਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕੁਛ ਪਾਇਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ क्योंकि मैं बाकी काम कर रही थी। अच्छा, ये दही है, दही के अंदर हाफ कप मैंने दूध भी ऐड किया है क्योंकि दही थोड़ा सा खट्टा था तो इसलिए मैंने दूध ऐड किया है। और यहाँ पे मैंने चटनी ऐड की है जो कि ऑलरेडी फ्रीज थी, आइस क्यूब डाले हैं दो तीन, इसके अलावा थोड़ा सा नमक ऐड किया है ताकि मैं रायता भी ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਰੈਡੀ ਹੋਣ ਨਾ। ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਕਵਰ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਫਰਿੱਜ 'ਚ ਰੱਖ ਦਾਂਗੀ। फिर बाकी थोड़ा सा ही काम बच जाएगा, फ्रूट चाट बनानी है। इसके अलावा भाभी जो हैं वो टेम्पोरा की कोटिंग कर लेंगी। तो चिकन कढ़ाई को हमने ना यहाँ फ्लेम ऑफ कर दिया था, आलमोस्ट ये कुक होने वाला है, बस इसके अंदर क्रीम डालनी है कढ़ाई के अंदर और कोयला देना है। अभी पुलाव को भी पकने के लिए रख दिया है और टाइम तकरीबन साढ़े पाँच होने वाले थे, सवा पाँच से ऊपर टाइम हो रहा था, तो थोड़ा ही टाइम रह गया था। अब हमने स्पीड ज़रा पकड़ ली है और ये स्पीड पकड़ने का आगे जाके क्या नुकसान होगा वो भी आपको बताती हूँ। तो अच्छी तरह प्याज को गोल्डन ब्राउन करने के बाद भाभी ने चिकन ऐड कर दिया। अच्छा, ये चिकन आप देख रहे होंगे कि हड्डियाँ ही हड्डियाँ वा, एक्चुअली वो बोनलेस लिया था ना, तो बोनलेस के साथ जो पीसीस उतरे थे ना वही हमने पुलाव में ऐड कर लिए।
अब मैं फ्रूट चाट बनाने लगी हूँ। अच्छा ये वही ऑरेंज जूस है जिसे मैंने फ्रीज़ करके रखा था। रमज़ान प्रिपरेशन की वीडियो आप लोगों ने देखी होगी मेरे फूड के चैनल पे। तो फ्रूट चाट के लिए मैंने ये फ्रूट्स निकाल के बाहर रख लिया है। खरबूजा है, सेब है। ਹੁਣ ਇਹ ਨਾ सोचे कि हैं सिर्फ दो चीज़ें थी फ्रूट चाट, अभी बाकी चीज़ें भी हैं, वो भी आपको दिखाती हूँ। कुछ लोग ना चाट में खरबूजा ऐड नहीं करते, लेकिन हम लोग तो ऐड करते हैं, हमें तो बड़ा अच्छा लगता है चाट में। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ मेरी कुछ ऑडियंस आके कहेगी हाय नहीं भैने चाट में खरबूजा कौन डालता है, हम डालते हैं मेरी भैनें। तो ये अमरूद थोड़े से डालूँगी, कुछ लोग अमरूद भी नहीं डालते। फ्रूट्स जो हैं वो सारे ही डालने चाहिए, जो मौसमी फ्रूट्स होते हैं तो अच्छे लगते हैं। हम लोग डालते हैं, अपनी अपनी चॉइस है, जिसको जो पसंद होता है वैसा ही किया करें। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਬਿਹਤਰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਪੀਡਾਂ ਫੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ, ਤੇ ਛੋਟੇ ਭਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੋਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। अच्छा ड्राई मैदा जो हमने रेडी किया था काली मिर्च और नमक डाल के, तो उसमें हमने सारे चिकन को पहले कोट करना है। उसके बाद जो बैटर हमने रेडी किया था उसमें कोट करके फिर फ्राई करना है। अच्छा यहाँ में मैं कटिंग कर रही हूँ, अमरूद रह गए थे, अमरूद कट करना ना मुझे थोड़ा औखा लगता है क्योंकि थोड़े कच्चे होते हैं ना, तो इसको थोड़ा टाइम लगता है। अच्छा यहाँ मैंने केला भी कट कर लिया है, खरबूजा भी कट कर लिया है, अमरूद कर रही हूँ, इसके बाद एप्पल कर रही हूँ। नेक्स्ट जो होने वाला ना ਉਹ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰੂਹ ਕੰਬ ਜਾਏਗੀ, क्योंकि मेरी भी ਕੰਬ ਗਈ ਸੀ, मेरे छुरी ਵੱਜ ਗਈ ਸੀ। क्योंकि स्ट्रॉबेरी जब मैं कट करने लगी ना, स्ट्रॉबेरी एक्चुअली फ्रीज थी, स्ट्रॉबेरी भी गुस्सा कर गई तो ਠਾਹ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਉਂਗਲੀ ਤੇ ਲੱਗੀ।
हाय अल्लाह, अल्लाह इतना बड़ा कट लगा है। थोड़ा लेट गया। आप जाए जाके समी क्लास में।
ਇੱਥੇ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਖੂਨ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਟਿਸ਼ੂ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਹੀ ਭਰ ਗਿਆ ਸੀ ਖੂਨ ਨਾਲ। ਕੱਟਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਲੱਗਣਾ ਸੀ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਹੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕੰਮ ਤਾਂ ਆਪਦੇ ਨਿਬੇੜ ਲੈਂਦੀ, ਫਰੂਟ ਚਾਟ ਦੇ ਸੀਨ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਮੈंने ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੈਸਪੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਸੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਚਿਕਨ ਟੈਂਪੋਰੇ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਆ। ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਕਰਦਾ, थोड़ा बहुत ही ਵਿਖਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। अगर कटना ना लगा होता तो मैंने हर चीज़ प्रॉपर सीन लेना था। और थोड़ी देर में अज़का भाभी भी आ गई थी, बेल हुई ना तो अज़का भाभी शुक्र है आ गई थी, तो वो कह रही थी मैं फ्राई करती हूँ, ਤੂੰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬਸ ਜਾਕੇ ਸੋਫੇ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾ। ਮੈਂ ਦਿਲ 'ਚ ਕਿਹਾ ਇਹ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ, मैं थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ। तो ये चाट भी ना छोटी भाभी ने फिर रेडी कर ली थी, वाइंड अप कर दी थी। इसमें चाट मसाला डाला और ऑरेंज जूस जो मैंने स्टार्टिंग में निकाल के रखा था वो डाला, और पता नहीं ਕੀ ਕੀ ਲਵਾਜ਼ਮਾਤ ਪਾਤੇ ਆ। अज़का भाभी चिकन टेम्पोरा फ्राई कर रही हैं और छोटी भाभी जो है मिंट मार्गरेटा बना रही हैं। इसमें धनिया के पत्ते, सॉरी पुदीने के पत्ते डाले हैं और ये जो आइस क्यूब नज़र आ रहे हैं ना, ये लेमन के आइस क्यूब हैं और इसके अलावा चीनी डाली है, नमक डाला है। इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये जो पत्ते हैं ना ये अच्छे से ब्लेंड होने चाहिए। तो ये मिंट मार्गरेटा होममेड आपको बता रही हूँ। वैसे भी गर्मियाँ ना, गर्मियों के लिए ये बेस्ट ड्रिंक है। तो ਇੱਥੇ ਛਾਮੂ ਕਾਕਾ ਖੜਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਫੁੱਫੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕਾਹਤੋਂ ਕੰਮ ਲੱਗੀ ਆ, तो आपके हैंड में दर्द हो रहा होगा, चल मैं बनाना ਵਾ। तो बार बार ना बटन छेड़ा था कि मैं ग्राइंड करूँगा, मैं कहा तेरा जम ਮੁੱਕਿਆ नहीं तू करेगा। तो मैंने खुद ही फिर ना ग्राइंड किया। मैंने कहा एक हाथ से जो काम होते हैं वो तो मैं कर ही सकती हूँ। तो कढ़ाई में ना एक जग सादा पानी का वैसे ही डाला हुआ था, उसके बाद ये जो हमने ग्राइंड मिक्सचर किया वो ऐड किया और एक अदद इसके अंदर स्प्राइट या सेवन अप ऐड करनी है, तो ये मिंट मार्गरेटा हमारा मज़ेदार सा रेडी हो जाएगा।
और यहाँ पे अज़का भाभी जो चिकन टेम्पोरा रेडी कर रही हैं और बड़ी भाभी भी आ गई थी। और इसकी मैंने प्रॉपर रेसिपी आलमोस्ट आपके साथ शेयर कर दी है। जो हमने बैटर रेडी किया था उसके साथ कोट करके ना ऑयल में डालते जाना है। और ये बहुत क्रिस्पी और मज़े का बनता है, स्पेशली बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। तो आपने ये चिकन टेम्पोरा लाजमी अपने बच्चों को बना कर देना है और यकीन माने वो बार बार फरमाइश करेंगे कि हमें दोबारा भी बना कर दें। ਤੇ ਹੁਣ ਬਸ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਆ, ਅੱਬੂ ਜੀ ਦੁਆ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, तो फ्रूट चाट भी ਲਾਤੀ ਆ, चिकन टेम्पोरा भी। ਸਾਡਾ ਇਹ ਪਲਾਨ ਸੀ ਕਿ ਹਲਕੀ ਫੁਲਕੀ ਨਾ ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਖਾਣਾ ਬਾਅਦ ਚ ਲਾਵਾਂਗੇ। खजूरें थी, चिकन टेम्पोरा था, इसके अलावा फ्रूट चाट थी और मिंट मार्गरीटा था। बस यही चीज़ें हमने इफ्तारी में रखी और नमाज़ अदा करने के बाद हमने सोचा कि फिर खाना लगाएंगे। फ़ौरन बाद ना इतना कुछ खाने को दिल नहीं करता, तो थोड़ा ना ब्रेक भी हो जाएगी ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਦੀ, तो उसके बाद खाना खाएंगे फिर आइसक्रीम खाने जाएंगे। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਹੀ ਚੌਪਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਖਾਣੇ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਰੱਜ ਲਾ ਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾਣ ਦੀ ਫਿਰ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਚੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਚਾਹ ਪਿਆਓ, ਚਾਹ ਪਿਆਓ। तो खाने के फ़ौरन बाद ये चाय मांगते हैं, चाय के बाद फिर इनका बिल्कुल भी दिल नहीं था कर रहा आइसक्रीम खाने को। भाई तो खाना वगैरह खा के इतने सुस्त हुए पड़े थे जैसे इन्होंने ही इफ्तारी बनाई हो। ਅਸੀਂ ਔਰਤਾਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਖੱਪਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। आइसक्रीम का जो प्लान था ना वो कैंसिल नहीं हुआ, ये है कि थोड़ा आगे हो गया, मतलब डिले कर दिया कि फिर किसी दिन खाने चले जाएंगे। तो ये जो कढ़ाई बनाई थी ना, ये छोटी भाभी ने बनाई थी, बहुत मज़े की थी। एक्चुअली उन्होंने क्रीम भी डाली थी, वो सीन मैंने नहीं लिए क्योंकि जल्दी में बस सीन लेना भूल गई, बीच में हाथ को कट लग गया ना तो कुछ काम मेरे मिस ही हो गए। तो उन्होंने बाद में ना स्मोक भी लगाया था, कोयले का धुआं जो होता है ना, और फिर गार्निश भी ऊपर की, गार्निश की लेमन की और क्या होता है ये लंबा लंबा अदरक ਕਟਿਆ ਨਿੱਕਾ ਨਿੱਕਾ ਤੇ ਹਰੀਆਂ ਮਿਰਚਾਂ ਤੇ ਧਨੀਆ, तो इसकी गार्निश की। इसके अलावा जो पुलाव था वो भी लाइट सा था और लेकिन बहुत मज़े का था।
फिर लास्ट में मैंने चाय बनाई। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗਰੀਬ ਦੇ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਵੀ ਪਿਆ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰ ਹੀ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਚਾਹ ਕਿਹੜਾ ਦੋਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣੀ ਆ। जो दो हाथ वाले काम है वो थोड़ा सा मुश्किल होते हैं, लेकिन अब ये है कि मैंने पट्टी कर ली थी तो थोड़ा ना पेन भी कम हो गई थी। तो भाभी ने एक्चुअली पायोडीन लगा के ना ऊपर पट्टी कर दी थी, उससे बड़ा ना रिलीफ मिला।
ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਭਾਂਡੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁਣ ਧੁਲਣੇ और छोटी भाभी बेचारी थक गई थी, उन्होंने ज़ाहिर एंड पे सारा काम किया। तो चाय वगैरह मैंने बना ली थी। फिर हमने सोनिया को बुलाया था कि आकर ना बर्तन धो जाए, हमने कहा एक्स्ट्रा ना पैसे दे देंगे सोनिया को, तो बेचारी आ गई थी, अल्लाह ਉਹਦਾ ਭਲਾ करे। तो कुछ खाना जो है वो बच गया था, हमने ना भाभियों को साथ भी दिया था कि सहरी के लिए ना उनको बनाना नहीं पड़ेगा, तो चिकन साथ दे दिया था। इसके अलावा चावल भी काफ़ी ज़्यादा बच गए थे, चावल भी डाल दिए थे, हमने कहा कि साथ ले जाएं। इसके अलावा सोनिया के लिए भी अलग से खाना डाल दिया था कि सोनिया भी चावल और ये चीज़ें ना साथ ले जाए। तो यही था आज का टूटा भजा सा व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलेगा इंशाल्लाह एक और इंटरेस्टिंग से व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़।